पिछली सत्र में हमने यह सर्वसमिका देखी और इसका उपयोग देखा. अब मित्रो, इस सत्र में हम एक और सर्वसमिका देखेंगे. चलिए इस सर्वसमिका को देखते हैं. यह समिकरण कहता है कि अगर हम दो चर A और B को जोड़ेंगे और उसे A घटा B से गुणा करेंगे, तो यह A वर्ग घटा B वर्ग के समान होगा. क्या आप पता लगा सकते हैं कि क्या यह सर्वसमिका है? चलिए देखते हैं. इस व्यन जग पर गौर कीजिए. चलिए इसे कोश्ठक खोल कर सरली कुरुत करते हैं. यह इसके समान होगा. अब यहां क्योंकि A B बी A के समान है, धनात्मक A B और रुनात्मक A B रद हो जाएंगे. तो हमें यह मिलेगा. देखिए, यह वही व्यन जग है जो यहां दाए पक्ष में है. तो इसका मतलब यह है कि यह एक सर्वसमिका है. इस सर्वसमिका को देखने का एक दिल्चस्प तरीका भी है. चलिए, मान लीजिए कि हमारे पास एक वर्ग है जिसका भूजा A है. और हम इस वर्ग में से एक छोटे वर्ग को हटा देंगे जिसकी भूजा की लंबाई B है. क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इस बचे हुए भाग का शेत्रफल क्या होगा? इस बचे हुए भाग का शेत्रफल निकालने के दो तरीके हैं. चलिए, पहले वाले को देखते हैं. हम यह देख सकते हैं कि यह बचा हुआ शेत्रफल दो आयतों में बाटा जा सकता है. इस पहले आयत की लंबाई A के समान है और चोड़ाई A घटा B के समान होगी. चलिए, अब इस दूसरे आयत की ओर नजर डालते हैं. हम देख सकते हैं कि इस आयत की चोड़ाई B है और इसकी लंबाई A घटा B के समान होगी. लेकिन अब ध्यान दीजिए कि इस आयत की चोड़ाई इस दूसरे आयत की लंबाई के समान है. तो हम इस आयत को यहां से हटा कर यहां जोड सकते हैं. ये करने से हमें एक बड़ा आयत मिला इस बड़े आयत की लंबाई A जोड भी है और इसकी चोड़ाई A घटा भी है हम जानते हैं कि आयत का शेत्रफल उसकी लंबाई गुणा चोड़ाई के समान होती है इस प्रकार इस आयत का शेत्रफल ए जोड भी गुणा ए घटा भी होगा तो इस बचे हुए भाग का शेत्रफल हमें यह मिलता है इस शेत्रफल को खोजने का एक दूसरा तरीका भी है यह शेत्रफल असल में इस बड़े आयत के शेत्रफल गटा इस छोटे आयत के शेत्रफल के समान है इन दो वर्गों का शेत्रफल क्या होगा? बड़े वर्ग का शेत्रफल A वर्ग होगा और छोटे वर्ग का शेत्रफल B वर्ग होगा तो इसका मतलब है कि बचे हुए भाग का शेत्रफल ए वर्ग घटा बी वर्ग के समान होगा अब क्योंकि यह दो व्यन जक इस बचे हुए भाग के शेत्रफल के समान है इसलिए यह दो व्यन जक एक दूसरे के भी समान होंगे तो इस तरह हमें यह सर्वसमिका मिलेगी तो इस सत्र में हमने यह सर्वसमिका देखी अगले सत्र में इस सर्वसमिका को कैसे इस्तमाल करें इसकी कुछ उधारन देखेंगे